नमस्कार दोस्तों, plickers के दूसरे चरण में आपका स्वागत है। इसके पहले चरण में हमने plickers कार्ड कैसे डाउनलोड करना है, क्लास कैसे जनरेट करना है, रोस्टर में से क्लास कैसे ऐड करना है, उसके बारे में जानकारी प्राप्त की थी। दोस्तों, अब हम लाइब्रेरी की ओर चलेंगे। लाइब्रेरी में आप क्लिक करने पर आपको कुछ इस तरह एक विंडो मिलेगा। आपके विंडो में आप देख सकते हैं कि यहाँ पे लाइब्रेरी में mobile uploads, new folder, question और इस साइड आपको अपने क्लास की डिटेल्स दिखाई देंगी। दोस्तों, लाइब्रेरी का मतलब होता है आपके जो क्वेश्चंस है जो आप अपने स्टूडेंट को पूछने वाले हैं ऑनलाइन, उसके बारे में संपूर्णतः जानकारी देना, यानी कि क्वेश्चन यहाँ पे लिखने हैं। दोस्तों, क्वेश्चन लिखने से पहले आपको मैं एक निजी सलाह दूंगा कि आप एक फोल्डर बना लें, हर सब्जेक्ट के हर टॉपिक का अलग फोल्डर बनाएं ताकि क्वेश्चन है वो अलग-अलग सब्जेक्ट के अलग-अलग टॉपिक के फोल्डर में ही जाए। फॉर एग्जांपल, पहले यहाँ हम हिंदी का टॉपिक है, इसके लिए हिंदी सब्जेक्ट का फोल्डर बनाए बनाएंगे। यह फोल्डर मैंने यहाँ पे सेव कर लिया है। उसके बाद उसी फोल्डर के अंदर हम चैप्टर एक नन्हा कवि उसका एक फोल्डर क्रिएट करेंगे। चैप्टर नंबर वन नन्हा कवि, ताकि हम नन्हे कवि चैप्टर में जितने भी क्वेश्चंस थे वो इसमें रख सके। चलो, अब नन्हा कवि फोल्डर है हमने वो भी ओपन कर लिया है। यहाँ पे हमको बताएंगे कि लाइब्रेरी में आपने हिंदी और हिंदी के अंदर नन्हा कवि जो फोल्डर था ओपन किया हुआ है। अब हम इसमें क्वेश्चन ऐड करेंगे। क्वेश्चन ऐड करने के लिए दोस्तों आपको यहाँ पे न्यू क्वेश्चन पे क्लिक करना होगा और यहाँ पे आपको क्वेश्चन लिखना है। तो मैं एक क्वेश्चन लिख रहा हूँ हिंदी में, नन्हा कवि कवि क्या सोचता था।
इसमें आप अलग अलग प्रकार के आंसर लिख सकते हैं। यहाँ पे दो टाइप है, मल्टीपल चॉइस और ट्रू और फॉल्स। ट्रू और फॉल्स का दो ही ऑप्शन रहेंगे, यस या नो। मल्टीपल चॉइस में आपको चार ऑप्शन देने के लिए यहाँ पे ऑप्शन रखे गए हैं। पहला हम हमारी तरफ से रखेंगे नन्हा कवि कविता के बारे में सोचता था। दूसरा घर के बारे में, तीसरा सोने के टापू के बारे में, और आखिरी खेलने के लिए। तो आप यह प्रश्न उसका चार ऑप्शन लिख ले, उसके बाद यहाँ पे करेक्ट कौन सा क्वेश्चन का ऑप्शन करेक्ट है वो सिलेक्ट करना है। फॉर एग्जांपल इस क्वेश्चन में आ, सोने के टापू के बारे में वो सोच रहा था, वो आंसर है, तो आपको उसको क्लिक कर देना है। उसका मतलब हुआ कि इस प्रश्न का आंसर सी है। उसको एक बार हम सेव कर लेंगे और दूसरा क्वेश्चन हम जनरेट करेंगे। अगर आपको क्वेश्चन सेव करके दूसरा बनाना है तो आप सेव एंड क्रिएट न्यू पर क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पे जो बटन दिया गया उसका मतलब ये हुआ कि पहला क्वेश्चन सेव हो गया, उसके बाद दूसरा क्वेश्चन के लिए ऑटोमेटिक विंडो ओपन हो जाएगा। हाँ, दूसरे क्वेश्चन में हम इमेज वाला क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो ऐड इमेज पर आप क्लिक करेंगे तो आपको उस प्रश्न के मुताबिक इमेज सिलेक्ट करनी है। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे एक इमेज सिलेक्ट कर रहा हूँ और यहाँ पे लिखता हूँ कि यह कौन सा डिवाइस वाइस है। तो आप बच्चा बच्चे हैं वो ये चित्र देखेंगे, उसका आंसर उसके बाद आ, लिखेंगे और वो अपने कार्ड के द्वारा देंगे। तो पहला हम इसका आंसर लिखते हैं A R card, A A R A R box, V R box, game box, चश्म उसमें लिखेंगे दूसरा टीवी बॉक्स, तो उसका आंसर ए आर बॉक्स है। इस, इसको सेव एंड क्रिएट न्यू पर क्लिक करने से ये प्रश्न सेव हो जाएगा, उसके बाद नया प्रश्न आएगा। तो दोस्तों खासकर गुजराती एक से लेके आठ तक और उसमें से दो कक्षा पाँच से आठ का जो पेपर है एक्सेल शीट में रेडीमेड ही हमारे पास हमारी website W W W dot Savani Nikunj dot in पर अपलोड किया गया है। उसका एक डेमो मैं आपको दिखा रहा हूँ। कक्षा पाँच का जो क्वेश्चन पेपर मैंने बनाया है वो ऑब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चन पेपर है, ताकि आपको टाइप ना करना पड़े और जिस चैप्टर का आपको एग्ज़ाम लेना है उसका एक्सेल शीट का जो पेपर है वो हमारे आईसीटी ग्रुप के टीचर्स लोग और सबकी सहायता से हमें मिला हुआ है, उसका डेटाबेस बनाया हुआ है। तो मैंने ये बनाया है धोरण पाँच स्टैंडर्ड पाँच की जो एक चैप्टर था सीखो, उसका प्रश्न है। आप यहाँ से कॉपी पेस्ट भी लगा सकते हैं। प्रश्न है उसको सिलेक्ट करके कॉपी और उसके बाद यहाँ पे पेस्ट कर सकते हैं और सिर्फ आपको उसका क्रम ही देना है। उसके बाद ऑप्शन को भी उसी प्रकार कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। तो आप आपके लिए अब क्वेश्चन बनाना आसान हो गया है। कॉपी पेस्ट सिर्फ करनी है और उसके बाद आप ऑप्शन में पेस्ट कर सकते हैं। तो इस प्रकार आप कॉपी पेस्ट का ऑप्शन कर सकते हैं। उसके बाद आंसर सिलेक्ट करेंगे एंड सेव कर देंगे। तो ये हुआ हमारा क्वेश्चन, जो लाइब्रेरी में हमें क्वेश्चन जनरेट करने हैं। इस प्रकार से हम अलग अलग चैप्टर के अलग अलग सब्जेक्ट के क्वेश्चन जनरेट कर सकते हैं। जब आपको लगे कि एग्ज़ाम लेनी है तो आप यहाँ से ऐड टू क्यू ऐसा जो ऑप्शन है वहाँ से ऐड टू क्यू कर सकेंगे, जिससे क्वेश्चन ऑटोमेटिकली आपके क्लास के जो क्लास बनाया है उसमें चला जाएगा। अगर यहाँ से नहीं करना है तो आप एप्लीकेशन के ज़रिए भी कर सकते हैं। मोबाइल एप्लीकेशन से टेस्ट जब लेंगे तब। इसलिए मैं दोनों उपाय यहाँ पे आपको दिखाना दिखा रहा हूँ। तो मेरा ये दूसरा वीडियो है वो लाइब्रेरी के बारे में था। लाइब्रेरी में आने वाले सभी ऑप्शंस मैंने यहाँ पे आपको दिखा दिए हैं। तो आशा करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। अगर पहली बार वीडियो देखने में समझ में ना आए तो एक ही वीडियो दो तीन बार दोबारा देख ले, ताकि सभी जो चीज़ें हैं वो आप सीख सकें और उसके बाद ही आप अपने क्लास में वो प्रैक्टिक प्रैक्टिकल कर सकेंगे।
अगला वीडियो हम मोबाइल डिवाइस के बारे में बना रहे हैं कि मोबाइल डिवाइस में आपको आगे क्या करना है, आपको प्लिकर्स नाम का जो एप्लीकेशन है वो कैसे डाउनलोड करना है, उसमें अकाउंट लॉगिन कैसे करना है और उसके बाद क्या डिटेल्स उसमें दी गई है उसके बारे में अभी मैं अगला वीडियो आपके सामने रखने जा रहा हूँ। इसलिए ये वीडियो यहाँ पे मैं ख़त्म कर रहा हूँ। आपको निवेदन है कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो तीसरा पार्ट है वो देखें ताकि आपको आगे क्या करना है उसकी पूरी जानकारी मिल सके। Thank you so much.